नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में है पंचायती राज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तत्व भाग एक। दोस्तों, जैसे कि आप पटवारी की वैकेंसी आ चुकी है, उसमें एक पंचायती राज एवं अर्थव्यवस्था का चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, पंचायती राज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तत्व मैं आज आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके और आप हमारे हर वीडियो को देख सकें। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, जानते हैं पंचायती राज के बारे में। लार्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है। दोस्तों, इसके बाद अगला है भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत अनुच्छेद 40 में यह निर्देश है कि राज्य ग्रामीण पंचायतों का संगठन करेगा और उनको शक्तियाँ और अधिकार प्रदान करेगा। इसके बाद दोस्तों अगला है सर्वप्रथम उन्नीस में बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और सामुदायिक कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु पंचायती राज संस्थाओं की शुरुआत की गई। इसके बाद दोस्तों अगला है चौथा, पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ भारत में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। इसके बाद अगला तत्व है राजस्थान के बाद 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नेहरू जी ने ही आंध्र प्रदेश राज्य में भी पंचायती राज का शुभारंभ किया। इसके बाद दोस्तों अगला है तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बावन बानवे के अंतर्गत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। इसके बाद दोस्तों अगला तत्व है भाग 9 में अनुच्छेद 243 के अंतर्गत त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किया गया है। इसके बाद अगला तत्व है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे देश में 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हुआ था। इसके बाद अगला तत्व है और दोस्तों इस वीडियो का आखिरी, मध्य प्रदेश में 30 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को पंचायती राज अधिनियम विधानसभा में रखा गया था और दोस्तों 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को यह पारित किया गया और 20 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे।
को संपूर्ण राज्य में लागू किया गया। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में जो पंचायती अर्थव्यवस्था से संबंधित होगा। तो दोस्तों अगला वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अब मैं अगला वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके और आप हमारे हर वीडियो को देख सकें। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, यदि ना आया हो तो डिसलाइक भी आप कर सकते हैं, ताकि मुझे यह भी बता दें कि इसमें कौन सी गलती है और मैं क्या सुधार कर सकता हूँ। तो दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय।